गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके का फोटो एडिट करना सिखाएंगे, वो भी लाइटरूम ऐप का यूज करके। बहुत आसान है। अगर आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हो तो मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि इस तरह का फोटो एडिट करना आप लास्ट में सीख ही जाओगे। एंड हाँ, इस वीडियो के लास्ट में मैंने आपको एक क्लिक में भी फोटो को एडिट करना सिखाया है, तो इस वीडियो को तो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखिए, आप 100% इस तरीके का फोटो एडिट करना सीख ही जाएंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हम अपने लाइटरूम ऐप के अंदर आ चुके हैं एंड हमने इस फोटो को लाइटरूम ऐप के अंदर ओपन कर लिया है। आपको भी अपनी जिस भी फोटो को एडिट करना होगा उसे आपको लाइटरूम ऐप के अंदर ऐड कर लेना होगा। लाइटरूम ऐप के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको सबसे पहले यहाँ कलर वाले मतलब लाइट वाले टूल के अंदर जाना है एंड यहाँ पे सबसे पहले वाइट्स की वैल्यू कुछ इस तरीके से इंक्रीज कर लेना है एंड ब्लैक्स को कम कर लेना है, ठीक है। ब्लैक्स की वैल्यू लगभग माइनस थर्टीन रख लेंगे। Then आपको शेडोज की वैल्यू बढ़ा देना है लगभग थर्टी टू एंड हाईलाइट्स को कम कर लेना है। हाईलाइट्स को कम कर लेने के बाद कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू प्लस सिक्स के आसपास बढ़ा लेंगे। एक्सपोजर को थोड़ा सा माइनस साइड रखेंगे, लगभग माइनस टेन रख लेंगे, minus zero point ten. Then guys आपको यहाँ से जाना है इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर। इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर आने के बाद यहाँ पे भी आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे एंड इन टूल्स का आपको अच्छे से यूज करना आना चाहिए। सबसे पहले आपको टेक्सचर की वैल्यू प्लस फोर कर लेना है, then clarity की वैल्यू प्लस सिक्स कर लेंगे, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आपको डीहेज आपको दिख रहा होगा, डीहेज को आपको कुछ इस तरीके से बढ़ाकर लगभग प्लस फोर्टीन के आसपास आपको कर लेना है। अब इतना काम हो जाने के बाद आपको जाना है details वाले टूल के अंदर एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं एंड ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। ये चीज़ आपको देखना ही पड़ेगा, नहीं तो आपकी फ़ोटो में मतलब फ़ोटो में आपका जो जान डालने का काम होता है ना वो यहीं से होता है। तो आपको अच्छे से देखना है और अच्छे से सीखना है। अब गाइस आपको यहाँ से शार्पनिंग की वैल्यू बढ़ा लेना है एंड शार्पनिंग की वैल्यू लगभग हम यहाँ रख लेंगे इतना, लगभग 36 के आसपास। Then यहाँ से details की वैल्यू बढ़ाकर 34 कर लेंगे। नॉइज रिडक्शन को आपको बढ़ाकर 31 कर लेना है, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेते हैं लगभग 12 के आसपास। Then आपको कलर नॉइज रिडक्शन भी बढ़ा लेना है, कलर नॉइज रिडक्शन को लगभग 41 के आसपास कर लेंगे। Then यहाँ से details की वैल्यू 55 कर लेंगे। अब इतना हो जाने के बाद एक बार मैं आपको फ़ोटो का बिफोर एंड आफ्टर दिखा देता हूँ कि मतलब बिफोर में फ़ोटो कैसे थी एंड अभी इतना एडजस्टमेंट करने के बाद आफ्टर में फ़ोटो कैसी लग रही है। ये देखो बिफोर की फ़ोटो एंड ये देखो आफ्टर की फ़ोटो। ये देख पा रहे हो फोटो बहुत फीका फीका लग रहा था पहले एंड अभी देख पा रहे हो कि फ़ोटो के अंदर एक अच्छा सा details आ गया है एंड कलर भी एकदम खुल के दिख रहा है। इतना हो जाने के बाद अब आपको जाना है कलर टूल के अंदर एंड यहाँ से आपको सबसे पहले वाइब्रेंस की वैल्यू बढ़ा लेना है एंड इसे लगभग आपको 67 के आसपास कर लेना है एंड यहाँ से टेम्प की वैल्यू आपको बढ़ा लेना है एंड टेम्प की वैल्यू लगभग आपको 32 के आसपास कर लेना है। Then यहाँ से टिंट आपको मिल जाएगा, टिंट को माइनस सेवन कर लेना है।
इतना हो जाने के बाद आप देखो एक बार फोटो अभी कितना ज़्यादा ख़राब लग रहा है। ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। लेकिन आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है, ये एकदम फिक्स हो जाएगा एकदम चुटकियों में। आपको बस वीडियो को देखते जाना है। और आप अगर वीडियो को यहाँ तक देख लिए हो तो ये स्टेप आप बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा मेन है। आपको आना है मिक्स टूल के अंदर एंड यहाँ पे आने के बाद कुछ इस तरीके से आठ कलर्स आपको दिख जाएंगे। इन्हीं आठों कलर्स का यूज़ करके हम अपनी फ़ोटो में कलर ग्रेडिंग करेंगे। आपको जाना है लास्ट वाले कलर के अंदर एंड इसका सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड कर लेना है। अब आपको पर्पल कलर के अंदर आना है, इसका भी माइनस हंड्रेड कर लेना है, ह्यू को भी माइनस हंड्रेड कर लेना है। अब आपको यहाँ ब्लू कलर में आना है, इसकी भी सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड, ह्यू को भी माइनस हंड्रेड, ठीक है। देन आपको यहाँ से एक्वा कलर के अंदर जाना है, एक्वा कलर का भी पूरा सेचुरेशन माइनस हंड्रेड, ह्यू भी आपको माइनस हंड्रेड कर लेना है। इतना हो जाने के बाद आपको ग्रीन कलर के अंदर जाना है एंड ग्रीन कलर इस फोटो में समझो तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप ध्यान से देखिए। ग्रीन कलर की ह्यू को लगभग आपको यहाँ माइनस फोर्टी सेवन के आसपास कर लेना है। यहाँ से आपको कुछ इस तरीके से सेचुरेशन को इंक्रीज कर लेना है। देन यहाँ लुमिनेंस मिल जाएगा, लुमिनेंस को यहाँ प्लस टेन के आसपास बढ़ा लेना है। अब आपको येलो कलर के अंदर जाना है एंड येलो कलर के अंदर आने के बाद यहाँ से इसका सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड कर लेंगे, ठीक है। माइनस हंड्रेड कर लेने के बाद इसकी ह्यू को थोड़ा सा कुछ इस तरीके से बिल्कुल मतलब कि इतना पे लगभग आपको रख लेना है, ह्यू की वैल्यू लगभग प्लस एट के आसपास। देन आपको ऑरेंज कलर के अंदर जाना है एंड ऑरेंज कलर का कुछ इस तरीके से सेचुरेशन को कम करेंगे एंड यहाँ से लुमिनेंस को बढ़ा लेंगे। देन इसकी ह्यू को राइट साइड की तरफ कर लेंगे। अब आपको रेड कलर में रेड कलर में आना है, रेड कलर का कुछ इस तरीके से सेचुरेशन जो है बढ़ा लेना है। आप देख पा रहे हो कि फोटो अभी दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। यहाँ से आपको डन करना है, यहाँ से आपको इसकी टेम्प की वैल्यू थोड़ा सा कम कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि मैंने इस टेम्प की वैल्यू को थोड़ा सा कम कर लिया। अब देखो फोटो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है दिखने में। आपको मिक्स टूल के अंदर दोबारा से जाना है एंड यहाँ से देख पा रहे हो कि फोटो में हमारा इतना काम हो गया। अब आपको ये मतलब ग्रीन वाले कलर के अंदर आना है, इसकी थोड़ी सी गाइज आपको बिल्कुल लुमिनेंस को बढ़ाना है। अब आपको येलो कलर के अंदर आना है एंड येलो कलर के अंदर आओगे तो कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। थोड़ा सा गाइज इसका ह्यू को हम लगभग राइट साइड में प्लस नाइन या प्लस इलेवन कर लेंगे एंड इतना हो जाने के बाद इसकी लुमिनेंस को लगभग यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा लेंगे प्लस सिक्स के आसपास। आपको यहाँ से ऑरेंज कलर में आना है, ऑरेंज कलर का सेचुरेशन थोड़ा सा गाइज और कम कर लेते हैं, माइनस ट्वेंटी फाइव है तो मैंने माइनस ट्वेंटी सेवन कर लिया। इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ से डन पे क्लिक करना है। अब आपको जाना है यहाँ से ग्रेडियंट वाले टूल के अंदर। यहाँ पे आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे। ये देख पा रहे हो शैडोज का टूल है, ये मिड टोन्स का एंड ये हाईलाइट्स का। आपको हाईलाइट्स वाले टूल के अंदर आना है एंड कुछ इस तरीके से कलर को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। कलर को सिलेक्ट करने के बाद ये वाला कलर थोड़ा सा ग्रे टोन मतलब इस तरीके का हम डाल देंगे एंड यहाँ से आपको ये वाला कलर के अंदर आपको आना है शैडोज में एंड शैडोज में भी कुछ इस तरीके से ही ग्रे टोन को ऐड कर लेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको लुमिनेंस की वैल्यू माइनस फोर कर लेना है एंड यहाँ से ब्लेंडिंग को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे राइट साइड में। बैलेंस आपको दिख जाएगा तो बैलेंस को आपको लेफ्ट साइड की तरफ कर लेना है।
यहाँ से गाइज इसको भी डन कर लेना है। अब आपको आना है यहाँ से details वाले टूल के अंदर एंड यहाँ पे गाइज थोड़ा सा नॉइज रिडक्शन की वैल्यू बढ़ा लेते हैं। एंड इतना हो जाने के बाद देखो फोटो कितना ज़्यादा अभी दिखने में अच्छा लग रहा है। शार्पनिंग की वैल्यू थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं, लगभग 48 के आसपास। अब आपको यहाँ से आने के बाद ऑप्टिक्स वाले बटन पर क्लिक करके इन दोनों को सिंपल से ऑन कर लेना है। मैं आपको एक बार फोटो का ओवरऑल बिफोर एंड आफ्टर दिखा दूँ। ये रहा बिफोर का फोटो एंड ये आफ्टर का फोटो। आप देख पा रहे हो कि फोटो दिखने में कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है एंड इस तरीके की फोटो एडिटिंग करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। एंड हाँ, एक क्लिक पे फोटो को एडिट करने के लिए जस्ट आपको यहाँ से थ्री डॉट के आइकॉन पे क्लिक करके कॉपी सेटिंग कर लेना है एंड then जिस भी फोटो को आपको एडिट करना है उस फोटो पे ले जाकर जस्ट आपको पेस्ट सेटिंग कर देना है। ये फोटो आपकी एक क्लिक में एडिट हो जाएगी जो आप नेक्स्ट फोटो एडिट करोगे। एंड हाँ, अगर आपको इस टाइप का बहुत सारा प्रीसेट चाहिए तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बहुत सारा प्रीसेट आपको मिल जाएगा, आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो एंड अपनी फोटो को एक क्लिक में ही एडिट कर सकते हो। अभी मैं इस फोटो को जस्ट Share वाले आइकॉन पर क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेता हूँ। ये फोटो हमारी गैलरी में ईजिली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं आप सब किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.